भारतिय टूरिजम को बढ़ावा देने के लक्ष से देश के प्रधानमंति नरेंदर मोदी लक्षदीप दौरे पर गए ये मोदी ने वहाँ कुछ वक्त बिताया और लक्षदीप पर बिताये गए पलो को तस्वीरों के जरीए साज़ा भी किया उन्होंने लक्षदीप को भारतियों के लिए सबसे शांदार टूरिस्ट डेस्टिंशन बताया लगा बस इसी बात पर समुद्र से घिरे देश मालदीप के मंत्री बोखला गए और पीम मोदी पर विबादित बयान दे दिया हलाकि बाद में इन तीनों मिनिस्टर्स मर्यम शिवना, मालशा शरीफ और अब्दूला महजूम माजिद को मालदीप सरकार ने सस्पेंट कर दिया लेकिन एक सवाल सभी के मन में आया या अखिर मालदीप के मन में भारत के प्रती करवाहट कहां से आई क्या मालदीप के नेताओं ने चीन के उकसावे पर तो ये बयान नहीं दिया तो आपको बता दे कि मालदीप के राष्टपती महम्मद मोईजू चीन की यातरा पर है राष्टपती श्री जिन्पिंग से मुलाकात के बाद भारत विरोधी रुख रखने वाले मोईजू ने चीन के साथ 20 एहम समझोतों पर साइन किया है दूसरी ओर भारत और मालदीप में तनातनी का चीन फायदा उठा रहा है अपने बायान से चीन ने इस विवाद में आग में घी डालने का काम किया है चीन ने भारत की और इशारा करते हुए कहा कि अगर किसी ने मालदीप के आंतरिक मामले में हस्तक शेप की कोशिश की तो वो इसका विरोध करेगा और चीन हमेशा मालदीप के लिए खड़ा रहेगा हाला कि सिरुक्त बयान में भारत का कोई जिक्र नहीं था लेकिन ऐसे समय में इस बयान का आना अपने आप में चीन पर सवालिया निशान लगा रहा है इसके बाद भारत के बॉयकॉट के बाद मौलदीप ने परटन के लिए चीन के लोगों को मौलदीप आने का आगरह भी किया है